येस तो आज हम लोग जो डिसक्स करने वाले वो टेक्निकल स्क्राइब का पार डिसक्स करेंगे लिए इस ओपन ग्राफ और सभी जगह पर आपकी जो डिटेल्स है वो सभी जगह पर एक टाइप की इंफर्मिशन जाहे जैसे कि मैं यहां पर अगर मैं जाता हूं और अगर यहां पर मैं शाउटन हाइक फर इसामबल में लिखता हूं कर अकूल तो जेषित अचा कोड़ को प्रापर परव्य चीए ऑTS क्या होना चाहे कि जब भी मैं इसको यह फिस्बुक से शेर करता हूं तो जो भीmeye क्समिक आती है राइट वो यूि उनिफरमल होने चाहे है या तो आपको तो जो येटल्स में इसका हिर साथ और यह जो है वो ये ट्रोल काहाई वो नहीं किया तो उसका मेन परपस यह है open Graf का कि जब भी आपकी लिंक कोई भी इंटरेट पर शेर कर रहा है आपकी कंपनी की तो वो यूनी वर्सल होनी चाहिए कि यही टाइटल आए यही इमें जाए यही डिस्क्रिप्शन आए तो वो सब कुछ सेम करने के लिए नॉर्मली ओजी कोड को यूज किया जाता है ठीक है यह वैब कॉम करके जो टूल है तो अगर आपको कौन से पेज के लिए करना है अगर आपका पेज आटिकल है तो आप उची ग्राफ कर सकते हो राइट आप बुक है बिजनेस अप नॉर्मली आपकी वैबसाइट या बिजनेस यह दोनों ऑप्शन में से जनरलाइज पेज क कर तो यहां से आफ इसको एड करो कह पाओ त्रीक्या यहम पर आप क्या करो टाइटल तो यह आपकी वैब साइट फैसर उसका जो टाइन टाइटल है व्याजर हम यह द्यू select Noel folder ना तो मुझे यहांस से इसको लें लेता हूं नहां पर इसको पेस्ट करता एं यूरल तो तो मैं HomePaid ले लेता हूं, Image की URL, तो मुझे Image की URL कौन सी लेनी है, right? So that is what I need to instruct, तो आपको जो भी Image आपकी website पर है वो ही ले सकते हो, right? तो आप आपके developer को भी पूछ सकते हो कि भी यह Image जो है, वो कौन सी है, that you would like to know, right? या तो आप सीधा inspect करके भी इसको check कर सकते हो, if you would like to do it, आप inspect करके भी इसको check कर सकते हो, right? यहाँ पर जो भी आपकी URL है, उसके हिसाब से आप इसको ले सकते हो, यह आपकी image की URL है, copy, ठीक है? और यहाँ से आप इसको यहाँ पर paste कर दो, right? और यह जो आपका folder है, यह WebP वाला है version, so you need to check it, यह आपकी URL ऐसी है, यहाँ पर आप click करो, यह आपकी image है, आपको obviously अच्छी image लेनी है, right? आपको reference के लिए यह बता रहा हूँ, ठीक है, right? यह है, और description, ताब आपकी website का जो भी description है, उसको भी आप यहाँ से ले सकते हो, right? आपकी website का जो भी description है, for example, मैं यह description के साथ जाना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैंने ले लिया, और यहाँ पर आप इसको add कर दो, और यह जो आपका code है, वो ready हो गया, ठीक है? इसको आपको कहाँ पर रखना है, website के head section में, जहाँ पर, ठीक है? आपको यह website के head section में, यहाँ मिला, आपको ओगी करके मैं search करूँगा, तो आपको मिल जाएगा, यह मिल जाएगा, ओधी title, तो यह आपको हर एक page के लिए add करना है, और हर एक page में क्या करना है, same code नहीं रहेगा, हर एक page में वैसा ही code रहेगा, जो वो page के related है, जैसे कि अगर interior page है, जैसे कि यह वाला page है लिए आपने तेजार करके दिया, और remaining page के लिए आपने developer को बोल के, उसको dynamic मना दिया, उसको test कैसे करना है, how you can test it, आपको simple क्या करना है friends, कि आपको facebook open करना है, आपकी website जिसमें आपने og code को add किया है, उसको यहाँ पर रखना है, और आपने जो image और जो सारे information दी है, वो यह यहाँ पर अगर display होती है, वो उसका checkpoint, I hope आपको यह video पसंद आया होगा, आपको नहीं जानकारी मिली होगी, अगर आपको और भी ऐसी चीजों को जानना है, तो you can register for the free webinar, and you will find the link from the description below, okay, thank you, take care.